Hello guys, welcome back to new video. किसी भी फ़ोन को परचेस करने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि इस फ़ोन के अंदर कैसा यूआई देखने को मिलता है, हमको अपडेट्स कैसे देखने को मिलेंगे और भी काफ़ी सारे यूआई के बारे में चीज़ें को जानना ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो के अंदर आप लोग के साथ में शेयर करूंगा Realme UI 5.0 versus HyperOS के पूरा कंपैरिजन को। एक डिटेल यूआई का कंपैरिजन करेंगे इन दोनों यूआई के अंदर और भी काफ़ी सारे चीज़ों को जानेंगे कि जैसे किस किस यूआई के अंदर कैसे कैसे फीचर्स मिल रहा है, किसके अंदर ज़्यादा फीचर्स मिलता है, अपडेट्स किस डिवाइस के अंदर ज़्यादा देखने को मिलते हैं और Stability के मामले में कौन सा यूआई यहाँ पर बेस्ट है। तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगी आप सभी लोगों के लिए। चैनल पे नए हो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको और भी इस तरह की वीडियो फ्यूचर में मिल पाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा हमारे पास दोनों ही डिवाइसेस, Realme 5.0 Realme 12 plus 5G के अंदर है और Xiaomi का HyperOS 1.0 latest version Redmi 12 5G device के अंदर है। चलो आज इसका फुल कंपैरिजन करते हैं। तो सबसे पहले कंपेयर करेंगे नोटिफिकेशन पैनल को। Realme UI 5.0 के अंदर कुछ इस तरीके का जो नोटिफिकेशन पैनल है वो हमको देखने को मिल जाता है। ऊपर दो बड़े टॉगल्स देखने को मिल जाएंगे जिसको आप एडिट करके अपने हिसाब से रख सकते हो। टॉगल्स कुछ इस तरीके के बहुत ज़्यादा क्लिक है और बहुत ज़्यादा बढ़िया इफेक्टिव है। स्लाइड बार भी आपको यहाँ पर ब्राइटनेस का मिल जाएगा, ऑटो ब्राइटनेस भी आप यहाँ से डायरेक्टली सेट कर पाओगे। अगर म्यूजिक वगैरह भी प्ले करते हो तो आप यहाँ से डायरेक्टली नोटिफिकेशन पैनल से उसको कंट्रोल कर पाओगे। प्ले पोज आगे पीछे सब कुछ यहाँ से आप डायरेक्टली कर सकते हो। अब hyperos के अंदर आपको जो नोटिफिकेशन पैनल है वो कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। इसके अंदर भी नोटिफिकेशन पैनल आपको बढ़िया मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर ऊपर आपको इधर भी दो बड़े टॉगल्स मिल जाएंगे जिसको एडिट भी कर सकते हो। म्यूजिक प्ले पॉज भी आपको यहाँ पर मिलता है और यहाँ पर आपको दोनों ही स्लाइडर मिलेगा। यहाँ पर एक जो है आपको ब्राइटनेस का मिल जाएगा, एक आपको वॉल्यूम का स्लाइड बार देखने को मिलता है। बाकी जो टॉगल्स है ना वो क्लिकी है, बढ़िया है Realme UI 5.0 की तरह। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम है कि hyperos के अंदर डार्क थीम के ऊपर ही हमको जो नोटिफिकेशन पैनल है वो देखने को मिलता है। इसको आप लाइट थीम के अंदर नहीं कर सकते। प्लस एक और चीज़ यहाँ पर डाउनग्रेड है कि आपको यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पैनल मिलता है वो सिर्फ राइट स्वाइप अप करने के ऊपर ही मिलेगा। अगर आप लेफ्ट साइड से स्वाइप अप करोगे तो आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन मिलते हैं। hyperos का जो कंट्रोल पैनल है वो पूरी तरीके से इंस्पायर है iOS के कंट्रोल पैनल से। कुछ कुछ उसी तरीके का आपको जो कंट्रोल पैनल है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। बाकी मेरे पर्सनल यूज़ के अंदर मैंने दोनों ही डिवाइसेस के फ़ोन यूज़ किए। मुझे Realme 5.0 का जो नोटिफिकेशन पैनल है वो थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लगा इन यूज़ के अंदर। अब अगर दोनों डिवाइस को कुछ इस तरीके से होम स्क्रीन पे पिंच करोगे तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे फीचर्स दोनों डिवाइसेस के अंदर देखने को मिल जाते हैं। दोनों डिवाइस के अंदर वॉलपेपर आप डायरेक्टली यहाँ से ही सेट कर पाओगे, आपको यहाँ पर डायरेक्टली ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। विजिट्स भी आपको दोनों डिवाइस के अंदर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। लेकिन Realme UI 5.0 के अंदर आपको यहाँ पर थ्री डी विजिट्स का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि Redmi Xiaomi के अंदर आपको थोड़ा सा मिसिंग देखने को मिलता है। बाकी कुछ फीचर्स ज़्यादा है आपको realme ui के अंदर, जैसे कि लेआउट हो गया, ट्रांजिशन हो गया और मोर का जो आपको ऑप्शन है वो यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। काफ़ी सारी चीज़ें आप डायरेक्टली यहाँ से सेट कर पाओगे। लेकिन यहाँ पर भी आपको Realme UI 5.0 के अंदर थोड़े से ज़्यादा फीचर्स देखने को मिलते हैं।
दोनों यूआई के अंदर ऐप ड्रॉर का सपोर्ट मिलता है। ऐप ड्रॉर कुछ इस तरीके का मिल जाएगा, सिर्फ इतना है कि दोनों के अंदर थोड़े से चीज़ें इन्वेंटेड है। यहाँ पर आपको जो है सर्च का ऑप्शन जो है ऊपर देखने को मिल जाता है realme ui 5.0 के अंदर, जबकि hyperos के अंदर आपको नीचे देखने को मिलता है। बाकी दोनों का जो आपको यूआई वो बिल्कुल सेम मिल जाएगा। ऐप ड्रॉर के अंदर कोई भी ज़्यादा चेंजेस नहीं है। अगर दोनों यूआई के सेटिंग ऐप को खोलोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिल जाएगा। जो टॉगल्स है उसको आप realme ui 5.0 के अंदर देख सकते हो, कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिल जाएगा। Realme ui 2.0, 3.0, 4.0, 5.0 तीनों यूआई के अंदर आपको लगभग सेम यहाँ पर जो सेटिंग्स है, सेटिंग्स के जो टॉगल्स है वो सब आपको सेम ही देखने को मिलते हैं। जबकि अगर आप hyperos के अंदर देखोगे तो ऐसा लगता है कि स्टॉक ऐप को आप यूज़ कर रहे हो, यानी कि स्टॉक एंड्रॉइड का फ़ोन यूज़ कर रहे हो, कुछ उस तरीके का आपको यहाँ पर जो यूआई के टॉगल्स है वो यहाँ पर मिलेंगे। और अगर miui से कंपेयर करें ना तो miui से आपको यहाँ पर थोड़े बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलते हैं hyperos के अंदर। तो हाँ, ये बात अच्छी है कि रेडमी जो यहाँ पर चेंजेस करता है, रियलमी अपने सेटिंग ऐप के अंदर ज़्यादा चेंजेस प्रोवाइड नहीं करता है। दोनों फ़ोन के अंदर अबाउट डिवाइस का जो सेक्शन है वो आपको बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे मिलेगा, डायरेक्टली इन्वर्टेड है। लेकिन अगर आप अपडेट का सेक्शन देखो तो realme ui 5.0 को कुछ इस तरीके का है, hyperos को कुछ इस तरीके का है। बहुत हद तक एकदम सिमिलर है, कोई भी ज़्यादा चेंजेस नहीं है इन दोनों के अंदर। यहाँ पर आपको व्हाट्स न्यू और यहाँ पर आपको यहाँ पर जो है चेन लॉक देखने को मिलता है, सब कुछ यहाँ पर आपको लगभग सेम मिलेगा। अगर आपको वॉलपेपर को सेट करना है तो realme ui के अंदर वॉलपेपर इन स्टाइल नाम से एक ऐप मिल जाएगा, जिस सेटिंग के अंदर wallpaper, always on display, theme, font, icons, colour, quick setting, fingerprint, animations, edge lighting, सब कुछ एक ही जगह से आप यूज़ कर पाते हो। हालांकि जबकि आपको hyperos के अंदर हर चीज़ का अलग अलग डिफरेंस यहाँ पर सेटिंग है वो देखने को मिलता है। जैसे कि वॉलपेपर होगा, वॉलपेपर का एक डिफरेंट आपको आइकन मिल जाएगा, डिफरेंट सेटिंग मिल जाएगी, थीम्स का अलग मिल जाएगा, सारे चीज़ों को आपको यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट मिलता है। दोनों फ़ोन के अंदर बैटरी सेक्शन कुछ इस तरीके का मिल जाएगा। यहाँ पर hyperos के अंदर बहुत बड़ा टॉगल और बहुत बड़ा आइकन बैटरी का मिलता है, जबकि realme ui 5.0 में बहुत ही ज़्यादा छोटा, बट दोनों के अंदर आपको ग्राफ तो मिलता ही है। पावर सेविंग मोड भी आपको दोनों ही डिवाइस के अंदर मिलेगा, सिर्फ इतना ही कि यहाँ पर आपको सेटिंग्स ऊपर मिली है, इस फोन के अंदर सेटिंग्स नीचे मिली है। लगभग बैटरी यूआई एकदम सेम है, कोई भी ज़्यादा फीचर्स के अंदर चेंजेस नहीं है। कैमरा ऐप की यूआई को कंपेयर करेंगे तो कैमरा ऐप की यूआई के अंदर आपको डिफरेंस मिलेगा। ऑब्वियसली यहाँ पर आपको realme ui मिलता है तो आपको यहाँ पर अलग अलग फीचर्स देखने को मिलता है कि जैसे कि मोर के अंदर, लेकिन यहाँ पर आपको मोर का कोई ऑप्शन ही नहीं मिलता है, तो कोई भी एक्स्ट्रा फीचर्स realme ui की तरह आपको hyperos प्रोवाइड नहीं कर सकता है। बाकी वीडियो वगैरह आप यहाँ से निकाल सकते हो दोनों डिवाइस के अंदर, बट स्विच करने के लिए यहाँ पर रेडमी के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा आसान है, सिर्फ टैप करो और आईफोन की तरह यहाँ पर एफपीएस और क्वालिटी को शिफ्ट कर लो। सो या कैमरा ऐप के अंदर भी मेरे को realme ui का जो कैमरा है वो ज़्यादा बेटर लगा hyperos से। अब दोनों यूआई की चार्जिंग एनिमेशन को देखते हैं। सबसे पहले hyperos को देखेंगे तो hyperos के अंदर कुछ इस तरीके का चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिलता है। क्विक चार्ज यहाँ पर लिखा आता है और जो एनिमेशन है वो आपको कुछ इस तरीके का मिल जाएगा। चलो अब realme ui 5.0 का चार्जिंग एनिमेशन देखें तो realme ui 5.0 का चार्जिंग एनिमेशन बहुत ज़्यादा सिंपल है, कोई भी स्पेशल चीज़ें नहीं मिलती। सिर्फ यहाँ पर बीच में एक आपको सर्कल मिल जाएगा जिसके अंदर चार्जिंग और सुपर वूक 67 वॉट या फिर जितना भी वॉट होगा वो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। चार्जिंग एनिमेशन मुझे यहाँ पर hyperos का ज़्यादा बेटर लगा realme ui से। अब कंपेयर करेंगे अपडेट्स को कि दोनों यूआई में से कौन सी ऐसी कंपनी है जो अपने फ़ोन के अंदर प्रॉपर समय पर अपडेट प्रोवाइड करती है और कौन सी कंपनी बेटर अपडेट प्रोवाइड करती है। तो hyperos के अंदर जो आपको अपडेट्स है वो रेगुलर देखने को नहीं मिलेगी। इनफैक्ट अगर आपका फ़ोन फ्लैगशिप भी है जैसे कि Xiaomi 13 Pro Plus भी हो गया, उसके अंदर भी आपको अपडेट्स रेगुलरली नहीं मिलते हैं। लगभग दो से ढाई तीन महीने हो जाते हैं फ़ोन के अंदर कोई भी अपडेट नहीं आता। मेरे पास Redmi 12 5G है जो कि लेटेस्ट फ़ोन भी है, बट फिर भी आपको यहाँ पर देखो लास्ट सिक्योरिटी पैच इसके अंदर फेब्रुआरी का रन कर रहा है, लगभग दो महीने से एक भी अपडेट इस डिवाइस के अंदर हमको नहीं मिलेगा। तो Xiaomi HyperOS आपको बहुत ज़्यादा इरेगुलर मिलता है अपडेट्स के मामले के अंदर, जबकि realme ui हर मंथ के अंदर आपको अपडेट प्रोवाइड करता है। इनफैक्ट अगर आपके पास लेटेस्ट स्मार्टफोन Realme का है तो चीज़ें फिक्स करने के लिए Realme यहाँ पर एक मंथ के अंदर दो दो अपडेट भी कभी कभार प्रोवाइड कर देता है, वरना एक महीने के अंदर एक अपडेट तो यहाँ पर आप पक्का समझो। और सिक्योरिटी पैचेस भी बहुत ज़्यादा लेटेस्ट वर्क करते हैं realme ui के अंदर, तो अपडेट्स के मामले में realme ui ज़्यादा बेटर है। अब Stability की बात करते हैं कि दोनों यूआई के अंदर कौन सा यूआई आपको बेस्ट स्टेबल देखने को मिल जाता है, सारे ऐप्स कैसे ओपन क्लोज होते हैं, सारे फीचर्स किस डिवाइस के अंदर ज़्यादा मिलता है। तो देखो अपडेट्स के मामले में और जो बग्स है उसके मामले में दोनों ही फ़ोन बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। दोनों फ़ोन के अपडेट्स के अंदर कुछ ना कुछ बग्स तो देखने को मिलते हैं, लेकिन फिर भी अगर मैं hyperos से कंपेयर करूँ तो realme ui का जो सॉफ्टवेयर है वो आपको थोड़ा सा बेटर मिलता है, लेकिन बग्स तो दोनों डिवाइस के अंदर मिल जाएगा। लेकिन फिर भी अगर दोनों फ़ोन को कंपेयर करूँ तो थोड़ा सा realme ui better है बग्स और Stability के मामले में। दोनों फ़ोन में गेम स्पेस के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। realme ui 5.0 में कुछ इस तरह के गेम स्पेस के फीचर्स मिल जाएंगे, जिसके अंदर FPS आप देख पाओगे, म्यूज़िक कंट्रोल कर पाओगे, brightness light bar, game focus mode, notifications को मैनेज कर सकते हो, call blocker, screenshot, screen recording, network optimization, touch optimization, काफ़ी सारे आपको यहाँ पर फीचर्स मिलेंगे। जबकि hyperos के अंदर गेम टर्बो मिलता है। गेम टर्बो का इंटरफेस कुछ इस तरीके का है, यहाँ से आप अपने गेम को बूस्ट कर सकते हो, DND mode, screenshot, screen recording setting, cast, और यहाँ पर आपको वॉइस चैनल भी इस फ़ोन के अंदर भी मिलता है। तो दोनों ही यूआई गेम स्पेस बहुत ही अपने अपने जगह पर बढ़िया प्रोवाइड करता है, लेकिन रेगुलर अपडेट्स गेम स्पेस के आपको realme ui में मिलेंगे। तो दोनों यूआई का पूरा एक डिटेल कंपैरिजन आप लोग के साथ में शेयर कर दिया है। फाइनल कंक्लूजन के बारे में बात करूं तो काफ़ी सारे ऐसे सिनेरियोज हैं जिस सिनेरियोज के अंदर realme ui 5.0 का जो यूआई है वो आपको बेटर देखने को मिलता है hyperos से। hyperos का यूआई बढ़िया तो है, एंड्रॉयड 14 बेस है, लेकिन आपको यहाँ पर काफ़ी सारे बग्स रिलेटेड इशू मिलेंगे because miui ही hyperos से बस एक थोड़ा सा नाम यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। दोनों यूआई के अंदर से अपडेट्स भी ज़्यादा realme ui 5.0 में आते हैं, तो realme ui 5.0 यहाँ पर क्लियर विनर बनता है। इसमें अंदर काफ़ी सारे एडवांटेज आपको मिल जाएंगे।
तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना। अगर आपको वीडियो पसंद आ गया है, वीडियो को फटाफट से एक लाइक करना, चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आपको और भी इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो फ्यूचर में मिल पाए। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।